On the 8th of September 1659, huge crowds gathered as a prince came through the streets of Delhi. वो तारीक की 8 सितंबर 16-16, सडकों पर उस दिन भारी भीड थी. एक शहजादा उस दिन दिल्ली की सडक पर निकला था. उस सडक पर जो ठीक मेरे सामने से लाल के लिए तक जाती है. वहाँ पैदल सैनिक थे, घोड सवार थे. शहजादे का नाम था दारा. लेकिन ये किसी जीत का जश्न नहीं, ये सरे आम बेजज़ती थी. दारा एक मरियल से बूडे हाथी पर बैठा हुआ था, गंदगी से ठका. उन दिनों मुगल दरबार में रह रहे, वेनिस के एक यात्री निकोलो मनूची ने इस बारे में कुछ यूं कहा है. उसके गले में अब शांदार चमकदार मोतियों के वो हार नहीं थे, जो हिंदुस्तान के शहजादे को अलग पहचान दिलाते थे. उसकी पगड़ी कश्मीरी शॉल की तरहला पेटी गए थी, ठीक वैसे ही जैसे गरीब लोग पहनते थे. दारा शिकोह, मुगल बार्शाह, शाहजहां का सबसे बड़ा बेटा. दारा मुगल समराजी का वारिस था और अपने पिता का चहेता भी. शाहजहां ने अपने बेटों को दूर दराज के रियासतों पर राज करने के लिए भेजा था. लेकिन उसने दारा को सालाना दो करोल रुपए की मुझराई देकर अपने पास रखना मुनासिब समझा. इस वजह से दरबार में कुछ लोग दारा को दारा बाबा भी बुला जो उसकी ताकत भी थी और उसके पतन की वजह भी बनी. शाही दरबार से मिलने वाली पूरी रकम को दारा धार्मिक विचारों की अपनी धुन, धर्म और दर्शन से जुड़े ग्रंतू की अनुवाद और मुगल शैली की कलाकृतियां बनवाने में खर्च कर देता था. द हर्म गुरूओं से घिरा रहता था. 1656 की शुरुवात में उसने उपनी शदों का अनुवाद शुरू करवाया. उपनी शदों को वेदान तुभी कहा जाता है. और इन्हें वैदिक हिंदू धर्म का स्त्रोत समझा जाता है. नियॉर्क विश्विद्याले में दर्शन के प इस तरह के संसादन नहीं थे. उसने संस्क्रित सीखने की कोशिश की. लेकिन एक और कहानी भी है जो दारा की कहानी के साथ साथ चलती है. दारा के धार में कट्टर पंथी भाई औरंग जेब की. दोनों की इस होल के नतीजे ने शायद भारत के इतिहास की धारा का रुख ही बरकले में इतिहास के प्रोफेसर मुनिस फारुकी कहते हैं. और उसका कट्टर पंथी सैनिक भाई औरंग जेब. एक समकालीन विशलेशक ने साधारन सा विरोधा भाज देखा. जब दारा संस्कृति को बढ़ावा दे रहा था, औरंग जेब अपनी तलवार की धार तेज कर रहा था. यू होता तो क्या होता? कुछ ऐसी ही कहानी है इन दोनों भाईयों की भी. क्या होता अगर उस दिन दिल्ली की सलकों पर जिसकी बेज़ती हुई वो दारा की जगा औरंग जेब होता? और दारा बात्षाह बन गया होता तो क्या वो मुगल सामराज को उस तरहा बिखरने से बचा सकता था? जैसा औरंग जेब के राज में हुगा? कुछ लोग ज़रा आगे की सूसते हैं. दारा भारत में बौद्धिक पुनर जागरन को प्रेरित कर सकता था. तब शायद भारत पश्चिम के बराबर खड़ा होता और डेल सौ सालों की गोलामी से बच जाता. शायद धर्म के आधार पर 1947 में बटवारा भी न हुआ होता. दारा आश्वस्थ हो गया कि यहां इशारा उपनिशदों की ओर है. दारा ने अस्तित्व की एकता के सिधान्त को मानना शुरू किया, जिसके मुताबिक सारे धर्म ईश्वर की तराश में किसी एकेश्वरवादी सत्य में मिलते हैं. ठीक वैसे ही जैसे नदियां सागर में मिलती हैं. दारा का मानना था कि हिंदू वैदान्तिक दर्शन के अध्यन से इसलाम के भके छिपे रह से उसके सामने आ रहे हैं, जिससे उसे इतना विशेश ग्यान मिलेगा कि वो बिना किसी चुनौती के तख्त पर जा बैठेगा. मुनिस फारुकी. मुझे लगता है कि दारा के बड़े राजनीतिक हिसाब किताब का एक एहम हिस्सा ये भी था कि वो खुद को एक आदर्श व्यक्ती की तरफ पेश करे. कोई ऐसा जो शायद वो सभी दिव्य रहस से जानता हो, जो किसी आम आदमी को पता ना हो. दारा ने मुगल ताज की अ मुगल समराज में शाही उत्तराधिकार की लडाईयां अकसर खून खराबे से भरी होती थी. शेहनशा का हर बेटा ताज पर दावा ठोक सकता था. लेकिन दारा ने उन दरबारियों को ही दूर कर दिया था, जिनके समर्थन की जरूरत उसे पिता की मौत होने पर पड़ती. दारा के समर्थक निकोलो मनूची लिखते हैं. शायद वो सपने देखता था. दूसरे दार्शनेकों की तरहां वो विचारों के बारे में सोचता था ना की प्रशासन के बारे में. शायद धार्मिक एकता के बारे में कम और प्रशासन के बारे में दारा ज्यादा सोचता तो अच्छा रहता. इस बीच औरंगजेब खुद को मजबूत कर रहा था वो अपने प्रभाव का दाइरा बढ़ा रहा था और शाही सिंहासन पर कबजे की तैयारी कर रहा था मुनिस्थ फारुखी शहजादे औरंगजेब के बारे में बताते हैं औरंगजेब ने मध्यभारत में काम किया उसने दक्कन में दो लंबे कारेकाल बिताए वो गुजरात में रहा मुलतान में रहा उसने उत्तरी अफगानिस्तान पर हमले में हिस्सा लिया और कंधार पर चड़ाई में भी वो सब जगा था इन सालों में उसने अपने व्यक्तित्यों को एक योध्धा एक प्रशासक के तौर पर ढाला उसे ऐसे व्यक्ति के तौर पर देखा गया जो लोगों की परवा करता है धर्में आस्था रखता है राजियों पर हमलों में मिली रखम को अपने साथियों में बांटता है और अंगजेब ने इस मौके का फायदा उठाते हुए चाल चली। वो ना सिर्फ अपने भाई को सेने मामलों में नादान मानता था, बलकि उसका ये भी मानना था कि दूसरे धर्मों में उसकी दिल्चस्पी से वो धर्म उत्यागी हो गया है। और राज करने के लायक नहीं। अब दोनों भायों की टकर मैदान जंग में होनी थी। जून 1669 में दोनों सेनाए आगरा के नस्दीक समोगर में आमने सामने थी। उम्मीद के मुताबिक लडाई बेहद संक्षिप्त रही। कुछ इतिहासकारों के मुताबिक और अंगजेब एक राजपूत सैनिक के वार से मरते मरते बचा लेकिन जल्द ही समल गया। वहीं दारा के होदे को एक रॉकेट लगा और वो तेजी से हाथी से उतर गया। उसके सैनिकों ने जल्द ही उसके डर को समझ लिया। लडाई खत्म हो चुकी थी। सिर्फ तीन घंटे के लडाई में दारा के दस हजार सैनिक मारे गए। जो बचे उन्होंने दारा का साथ छोड़ दिया। दारा भगोडा बन चुका था। उसके रेशमी कपडों की जगा बेकार कुर्ते और सस्ते जूतों ने रेली थी। आखिर में उसे एक अफगान सरदार मलिक जीवन ने धोका दे दिया। मलिक जीवन ने उसे बचाने का वादा किया और फिर औरंगजेप को सौप दिया। इसके बाद फटे हाल धारा का एक छोटे से साधारन से हाथी पर जुलूस निकला। बेहद उदास नजारा था। जिसने भी उसे देखा उसे तरस आ गया। क्योंकि इतने कम समय में इतना ताकतवर, इतना अमीर, इतना मशूर शहजादा इतनी बुरी हालत में पहुँच चुका था। औरंगजेब के दर्बार में हुए दिखावटी मुकद्दिमे में दर्बारियों ने करीब-करीब एक मत होकर दारा को मृत्यु दंड की सिफारिश कर दी। और फिर 9 सितंबर 1669 को उसे मौत के घाट उदार दिया गया। उसका सिर काट कर औरंगजेब को पेश किया गया। उसके शरीर को हुमायू के मकबरे के इसी मैदान में कहीं दफन कर दिया गया। लेकिन शायद हम इस मकबरे को और इसके गुलाबों के बाग को पीछे छोड़कर दारा की लाइबरेरी के खंडार की ओर जाकर दारा के ज्यादा करीब जा सकते हैं यही बचा है उस लाइबरेरी का जो दारा के पिता ने अपने पुस्तक प्रेमी बेटे के लिए बनवाई थी यह दुरलब पांडुलिपियां और इस लाइबरेरी में जो काम मौजूद है वो दारा की धुन का अनूठा बिशाय है लेकिन यह रास्ता मुगल सिंगहासन तक नहीं जाता था मुगलों के मांदर्नों के मुताबिक दारा एक नाकाम शक्स था उसे बदनसीब भी का गया उन शहजादों में से एक जो उत्तराधिकार की लडाई में आगे नहीं बढ़ सके तो भारत का वैकल्पिक इतिहास क्या होता अगर दारा सिंगहासन पर बैठता और एक उदारवादी दार्शनिक बादशाह बनता एक लुभावना सपना लेकिन एक तरहा का भ्रम भी दारा की दिल्चस्पी संस्कृतियों के साथ रहने और पनपने में नहीं थी उसे तो भरोसा था कि वो इसलाम का सत्य ढून रहा है और अगर वो बादशाह बनता तो शायद राजनीतिक दक्षता का अनुभव नहूने के चलते उसके शासन में मोगल सामराजी का पतन कहीं जल्द हो गया होता कयास एक तरफ दारा की विरासत ज्यादा असली है दारा की मौत के बाद उसका काम न सिर्फ इसलाम और हिंदू धर्म के बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी बन गया बलकि भारत और पश्चिम के भी बीच एक और सवाल क्या होता अगर उसने ये अनुवाद नहीं कराय होते वो शायद ज्यादा काम्याब शहजादा होता बादशाह भी बन जाता लेकिन हमारी सोच आज ज्यादा सीमित होती